देखो दोस्तों, मान के चलो आपके बड़े सपने हैं, आप ऐसा सोचते हो कि आप 100 करोड़ या फिर 1 करोड़ के अबाव, यानी 1 सीआर से लेके 100 सीआर या वो या फिर उससे अबाव भी हो सकता है, 1000 सीआर भी हो सकता है। आपका ये एक गोल है, मान के चलो आपका 1 सीआर से लेके 100 सीआर या फिर 1000 अबाव सीआर का गोल है आपका ये, ठीक है। वो भी एक साल या पाँच साल के अंदर का अगर आपका ऐसा गोल है, 1 सीआर से लेके 100 सीआर का गोल अगर आपका ये 5 ईयर का या फिर 2 ईयर 3 ईयर, जो भी आपने एक टाइम पीरियड रखा है उसमें अगर आपको अचीव करना है और आपका बजट 50,000 क्यों ना हो या फिर आपका दो या तीन लाख का बजट हो आपके एप्लीकेशन का, स्टिल मतलब गोल आपका बड़ा है ना, सपने आपके बड़े हैं, तो कभी भी किसी डेवलपमेंट कंपनी को आप एप्लीकेशन यूँ ही मत देना। दोस्तों अगर आप एक एप्लीकेशन डेवलप कराने जा रहे हो किसी भी कंपनी के पास और अगर आपका बड़ा प्लान है, कुछ बड़े सपने हैं उस एप्लीकेशन को लेके, तो मेरा सजेशन रहेगा आपको ये कि कंपनी के पास जाने से अच्छा है, यानी कि अपने प्रोजेक्ट को आउटसोर्स करने से अच्छा है कि इन हाउस टेक टीम रख लो, यानी कि डेडिकेटेड टीम अपने पास रखो, ज़्यादा बेस्ट रहता है। देखो कहाँ पे क्या प्रॉब्लम्स आती है ये आज मैं आपको अच्छे से बताने वाला हूँ। पूरा वीडियो को एंड तक देखो। अगर आपके बड़े सपने हैं तो एप्लीकेशन को लेके, अगर आप ऐसा सोचते हो कि यार जस्ट हम इन्वेस्ट कर रहे हैं एप्लीकेशन में, सफल हुए तो ठीक है, नहीं हुए तो भी कोई बात नहीं, मतलब एक जस्ट इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए कि हो गए तो ठीक है, नहीं हुए, क्यों ज़्यादा होता है ना, कुछ कुछ ज़्यादा पैसा है चलो इसमें भी लगा के देखते हैं, सफल हो गए तो ठीक है, ऐसे भी बहुत क्लाइंट्स होते हैं। तो इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखो अगर आपको एप्लीकेशन को लेके बहुत बड़े बड़े सपने हैं तो, क्योंकि मैं बहुत डिटेल में बहुत छोटी छोटी चीज़ें बताने वाला हूँ यहाँ पे आज, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं जिनके पास ज़्यादा पैसे हैं और वो इन्वेस्ट कर देते हैं एप्लीकेशन में, उस हिसाब से। और मतलब देखो क्या होता है ना दोस्तों, मान के चलो आप कोई भी एक एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट आपकी जिसको बनने में एक OTT application, video status application, education application, grocery application, ठीक है, ये सभी कैटेगरी के या फिर इससे भी एक्स्ट्रा और कैटेगरी के आप एप्लीकेशन ले लो जिसको बनाने में मिनिमम आपका 50,000 से लेके 2 और 3 लाख तक का बजट इन्वेस्ट हो रहा है, ठीक है। आप क्या करते हो, उस एप्लीकेशन को डेवलप करा लेते हो, ठीक है। डेवलप कराने के बाद आप उसे मार्केट में लॉन्च करते हो। मार्केट में लॉन्च करके फिर आपको अगर यूजर्स आए तो आप अर्निंग कर लोगे, यूजर्स नहीं आए तो आप अर्निंग नहीं करोगे, फिर वहीं पर वो उस एप्लीकेशन को स्टॉप करके आप किसी दूसरे बिजनेस में स्विच कर जाओगे। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और अक्सर ऐसा होता है कि अगर हम एप्लीकेशन में सफल नहीं होते तो वहीं पे उसको स्टॉप करके किसी दूसरे बिजनेस में इन्वेस्ट करने लगते हैं हम लोग, या फिर किसी दूसरे बिजनेस की तरफ बढ़ते हैं। हम, हमें ये लगता है कि एप्लीकेशन में ज़्यादा अर्निंग नहीं है। पर दोस्तों आपको सभी को मैं बता दूं कि पेंडेमिक सिचुएशन के बाद लोगों को समझ में आ गया है कि, या फिर अभी भी आप सबको पता है जितने भी ऑफलाइन बिजनेस है अगर उनके पास अपना एक ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं है या फिर वो ऑनलाइन अभी तक नहीं हुए हैं तो उनके बिजनेस ज़्यादा दिन तक नहीं चलने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि लोग आजकल सबके सब डिजिटल हो गए, सब अपने फ़ोन से चीज़ों को कंट्रोल करना समझते हैं, उनको अच्छा लगता है कि हम फ़ोन से ही सारी चीज़ों को ऑर्डर करें, फ़ोन से आ, उनकी चीज़ें आसान हो जाए जो वो डेली लाइफ में करते हैं, ये सबको आदत पड़ चुकी है, ठीक है। तो वैसा अगर आप सोचते हो एप्लीकेशन डेवलप करके जस्ट आप उसमें इन्वेस्ट करके इनकम आया तो ठीक है, नहीं आया तो हम आगे स्विच कर लेंगे दूसरे बिजनेस में, तब तो ठीक है, ये आपके लिए वीडियो नहीं है। ये लोग अक्सर ऐसा करते हैं। लेकिन अगर आपके बड़े सपने हैं, बजट कम है तो भी आप देखो इस वीडियो को, अगर आपका बजट ज़्यादा नहीं है, 50,000 तक का भी अगर बजट है ना, तो भी इस वीडियो को देखो, मैं आपको जरूर बताऊंगा कि आपको इन्वेस्टर कैसे फाइंड करना है, ठीक है।
देखो दोस्तों, मान के चलो आपके बड़े सपने हैं, आप ऐसा सोचते हो कि आप 100 करोड़ या फिर 1 करोड़ के अबाव, यानी 1 सीआर से लेके 100 सीआर या वो या फिर उससे अबाव भी हो सकता है, 1000 सीआर भी हो सकता है। आपका ये एक गोल है, मान के चलो आपका 1 सीआर से लेके 100 सीआर या फिर 1000 अबाव सीआर का गोल है आपका ये, ठीक है। वो भी एक साल या पाँच साल के अंदर का अगर आपका ऐसा गोल है, 1 सीआर से लेके 100 सीआर का गोल अगर आपका ये 5 ईयर का या फिर 2 ईयर 3 ईयर, जो भी आपने एक टाइम पीरियड रखा है, उसमें अगर आपको अचीव करना है और आपका बजट 50,000 क्यों ना हो या फिर आपका दो या तीन लाख का बजट हो आपके एप्लीकेशन का, स्टिल मतलब गोल आपका बड़ा है ना, सपने आपके बड़े हैं, तो कभी भी किसी डेवलपमेंट कंपनी को आप एप्लीकेशन यूँ ही मत दे देना, क्योंकि प्रोजेक्ट उनको देने से क्या होगा, आपका बस वो प्रोजेक्ट डेवलप करके देंगे, उसके आगे के फीचर्स हर बार आपको उनसे कांटेक्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। इसलिए आप क्या कर सकते हो, डेडिकेटेड टीम हायर कर सकते हो, उसी कंपनी से आप टीम हायर कर लो, ज्यादा बेस्ट रहेगा। इन हाउस मतलब वो जो टीम है डेडिकेटेड है, वो सिर्फ आपके एप्लीकेशन के लिए ही बैठी है वहां पे, वो आपके एप्लीकेशन पे ही वर्क करेगी। वरना डेवलपमेंट कंपनी के पास मल्टीपल प्रोजेक्ट्स रहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, उन्होंने जो डेवलपर्स हायर किए हैं उनको मल्टीपल प्रोजेक्ट्स के हिसाब से मल्टीपल टास्क देके अपना काम करवाते हैं, because वो डेवलपमेंट कंपनी अपना प्रॉफिट देखेगी, आपका प्रॉफिट वो नहीं देखेगी। आपका, क्योंकि आपसे उसको प्रॉफिट है, वो आपका एप्लीकेशन बना के दे रही है, आपका क्या आपने सोचा क्या प्रॉफिट है वो उसका कोई संबंध नहीं है वहां तक, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अगर आपके बड़े सपने हैं, अगर आपने कुछ बड़ा गोल रखा है, अगर आपके पास फाइव टू टेन लाख का बजट भी है तो, तो मैं बोलूंगा कि डेवलपमेंट कंपनी के पास जाओ ही मत, सिंपल एक टेक टीम हायर कर लो इन हाउस, ज्यादा बेस्ट रहता है। और अगर टेक टीम हायर करना नहीं आता है तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, हम लोग हायरिंग का प्रोसेस भी आपको करवा के दे देते हैं, ठीक है। ये हेल्प भी अब आपको meratemplate सर्विस से प्रोवाइड कर दी जाएगी, उसके रीजनेबल कॉस्ट होंगे, बहुत स्मॉल कॉस्ट है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद में अब बात करते हैं कि जब आपका बजट कम है तो आप क्या कर सकते हो। देखो दोस्तों, अगर आपका फिफ्टी थाउजेंड या वन लाख का ही बजट है तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि दो, दो सजेशन दूंगा मैं आपको। या तो आप कंपनी से एएमसी करवा लो। देखो अगर आपका application fifty to sixty thousand में बन जा रहा है, बजट आपका वन लाख का है, तो उतना तो चलो मार्केटिंग के लिए भी आपने कुछ अमाउंट बचा लिया, बट आप, आप जो आपका जिस कंपनी से आपने डेवलप कराया उनसे एएमसी करा लो, मेरा ये फर्स्ट सजेशन रहेगा, ठीक है। सेकंड सजेशन मेरा ये रहेगा कि आप किसी अच्छे इन्वेस्टर को फाइंड करो अपने। देखो क्या होता है, इन्वेस्टर को जब तक आप एक बेटर प्रेजेंटेशन नहीं दिखाओगे ना, तब तक वो आपके एप्लीकेशन में इन्वेस्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो आप एप्लीकेशन डेवलप करा लो, वो फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड या जो भी एक अमाउंट लग रहा है आपके एप्लीकेशन को डेवलप करने में, उस एप्लीकेशन को डेवलप करा के इन्वेस्टर के सामने दिखाओ और उसको अपने बड़े, जो आपका अपने टारगेट रखा है, बड़े गोल्स आपने रखे हैं, आपका जो आगे आपका क्या प्लान है, ये सभी चीजों के बारे में आप इन्वेस्टर को बताओ, डेफिनेटली वो इन्वेस्ट करेगा। इन्वेस्टर लेकर आओ, डेडिकेटेड टीम हायर करो, तब जाके मार्केट में अपने एप्लीकेशन को लॉन्च करो, पहले ही मत करो, फेल हो जाओगे, ज्यादा नुकसान होगा आपका। ये चीजें मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अक्सर मेरे क्लाइंट्स के साथ ऐसा होता है और मैं नहीं चाहूंगा कि मेरे आने वाले जो क्लाइंट्स उनके साथ भी ये सारी चीजें हों, इसलिए मैं ये सारी चीजें आपको वीडियो में भी जस्ट ही बता दे रहा हूं, मतलब मेरा एक्सपीरियंस आपको एक्चुअली आपके साथ शेयर कर रहा हूं मैं। और I hope दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।